राजिस्थान से हैं अमन्दीब स्वागत हैं आपका हालो है अलो जी अमन्दीब जी सवाल कर लिजे आप जी मैं नमस्कार नमस्कार टीवी में मत सुनिये फोन से बात कीजिए मैं में फोन पर बात कर रहा हूं ठीक है जल्दी से सवाल कर लिजे हां जी मैं कुछ टैम पर ले जैसे मेडिकल नशार करने लगया था हां ठीक है तो मैं सरसे ये पूछने जाता हूं कि मुझे अब उसे चोड़ना है तो क्या करना होगा उम्र क्या है आपकी में ट्वंटीफ देकि छोड़ने के लिए तो आपकी नियत काफी है आपका होसला आपका अजम काफी है और फिर भी आप को से पूछते हैं तो यह फिटक्री होती है ना फिटक्री आप जानते होंगे नाई शेफ बनाने के बाद ऐसे लगाता है एक सफेश सफेश सी फिटक्री जब भी पिटक्री ऐसे रखें और जबान से ऐसे चाट लें बस एक बार जब भी आपको यास सता है तो इससे आपकी वादत चूटना मुम्किन है जी गोरखपूर से हैं अरपिता जी स्वागत हैं आपका आपका जी नमस्कार मैं मेरा दो तीन क्वेस्टन है पूछिए सबसे पहल पूछिए सब्देन के वाद प्रॉबलम में और दूसरा मेरे शेस पेंपल होते है और वो फ्रीमपल से थोड़े बहुत थी हो गया है बट वो थी चिट आइप कर मिसान हो गया है भूँट ठीक है और तीसरा सवाल तीसरा सवाल मैं मेरे कमर में बहुत दर्द होता है और त्वाइंटी त्री है चुनाम ठीक है अच्छा बच्चा देखो आप की तीनों प्राब्लम का एक घरे लिन उसका है लेकिन असली लेना जरूरी है जिन बच्चियों को भी महासे निकलते हों निशान पड़ गए हों चीपे हों चेहरे पर निशानात हों महासे पिंपस निकल में दर्द हो याद रखें वाइड डिस्चार्ज की वज़े से कमर में दर्द हो तो उन्हें चाहिए एक ग्राम सफेद गौन मोरिंगा पानी में मिला कर दूद में मिला कर या नारियल पानी मिला कर तीनों मैंसे किसी में मिला कर ले जैसे आपके हालात हों देखिए नारिय गॉण मॉरिंगा अस्ली लेना आपकी डियुटी है यह लाल जैसा दे देते हैं, पीला जैसा दे देते हैं, यह अस्ली गॉण ओरिंगा सफेध वाला, लेना, आपकी जिम्मदारी है, सो दो सो ग्राम खरीद लें, आपके बालों पर भी यह काम करता है और आपकी सारी बीमारियों को इससे फाइदा होना मुम्किन है दरदून से हैं सोनी कुमार सैनी जी स्वागत हैं आपका हालो है सोनी आपको मेरी आवाज मिल पा रही है आप टीवी में मत सुनिये हालो हां जी बोलिए सवाल कर लिए तेज अवाज में बात कीजिए हां बोलिए तो मैं आप बोल ली जी अब आप आप जी मैं नीम के पत्ता और ये पत्ता और ये पत्ता और ये पॉल गेट बनाना चाहता जैसे मूझ होने के लिए जैसे बुरुष करने के लिए ना तो नीम का पत्ता लीजे और बहुत सारा लेना पड़ेगा इस सूप के जरा सा हो जाता है जैसे आप तीन सो ग्राम लेंगे तो पचास ग्राम हो जाता शूप का नीम का पत्ता मिले नीम का फूर मिले नीम की चाहे चाल मिले लकड़ी जो होती ना ऊपर की जिसे चाल कहते ह इनको पौरडर बना लीजे 100 गिराम, और यह जो अखरोट आता है अखरोट का छिलका 100 गिराम, इसका भी खुबारिक पॉर्डर बना लें, और इसमें इन 100-100 गिराम लें, और इसमें 20 गिराम मिला दीजे खाने का सोड़ा, और फिर इस से आप मांजा करिये दान्त, आपके दात मजबूती में बेमिशाल हो सकते हैं. तो आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया है लेकिन आपको ये सारी चीजे बनानी वैसे ही हैं जैसे अभी हकीम साहब ने आपको बताई हैं. दर्श को अगर आप लोग कोई नुसका या तो लिख नहीं पाते हैं या फिर आप लिखते लिखते भूल जाते हैं तो आपको करना क्या है help line नमबर पे call करनी है कोई भी नुसका अपने आप बिल्कुल मत बनाईएगा बिल्कुल भी खुद से ऐसे मत सेवन कीजिगा कि इतन को हम लोगोंने 24 आज के लिए help line नमबर आप सभी के सामने चल रहा है आप कॉल कीजिए इस पर जानिए कि नुसका कैसे बनता है raw material असली है या नकली है जो मार्किट में मिल रहा है या पर आप लोग हकीम साहब की कंपनी से मंगवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी help line सब्सक्राइब कर सकते हैं आपके उम्र क्या है बीज सार अपेंडिस बता रहे हैं ची अच्छा बेटा ये operation के बगार भी ठीक हो सकता है लेकिन आप समझ ले नस्वे को एक तो जब भी दर्ध होगा तो आपको वही दवा लेनी पड़ेगी जो आप लेते हैं डॉक्टर्स की वही दवा ले ठीक है अब एक आता है एक आती है देखो अलसी अलसी तो सभी महिला जानती हैं आप नहीं जानती तो मम्मी से पूछ लेना रही तो आप तो सर्च भी कर सकते हैं अलसी सस्ती दवा है चार-पाश्चु ग्राम अलसी खरीद ले और इसको हलका सा भून के प और बना कर रख लिए आपने अब आपको लेना है नमक जैतून नमक जैतून असली लेना जरूरी है यह देखने में बिलकुल नमक जैसा होता है जैसे आपको किचन के डबे में नमक भरा होता है न यह सोडा भरा होता सफज सफज देखने में यह बिलकुल वैसा ही होता है खाओ तो नमकीन नहीं होता हलका सा कड़वापन होता है ठीक है अब आपको एक चम्मच अलसी लेना है और एक अलसी का पाउडर और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आ जाए इसमें मिक्स करके आप रोजाना एक बार या जाज़ जादे दो बार खाने से पहले खाया करे बूल जाए तो खाना करे बाद भी खा सकते कोई नुक्सान नहीं है और पानी पिए खुब दिन में पांच बार गरम तो आपको फाइदा होना मुम्किन है दिल्ली से हैं उर्मिला जी स्वागत हैं आपका हमड़म नमस्कार नमस्कार हकीम जी को भी नमस्कार जी आदार ज उनकी उम्र है पचासी साल उनको शुगर भी है बीपी भी है उनको पथरी है मडम उसमें पित की थैली में ठीक है और उनको शाहत की भी बीमारी है और वो थाटी खाती है लो पासी सारी लेकिन उनकी भी फटी भटी है और उसमें दाना पड़ा हुआ है तो और गले में पानी नहीं निगला जा रहा और मतलब तांस का भी पंप लेती हैं, गोली भी खाती हैं, तो क्या करें जो सारी दवाईयों का एक हो, और मैणम एक सवाल हो रहे है, मेरा भतीजा है, दस पाल का है, और वो बाथ शूम कर देता है दिस्टर में, तो हाँ उसका क्या करें, तीसर है, तो उसके लिए क्या करें, माना बाहर से दवाईयां खाता है, कभी तो बिलकुल तूख जाता है, और कभी थोड़ा मोटापन हो जाता है उसको, तो क्या करें जो उसको आराम मिलें? जी. पहले बैटी की बात कर लेते हैं, लगिए जो भी दवाई उसकी चल रही है, वो छोड़ें नहीं, और वो धीरे-दीरे कम होती जाएगी, जो मैं उसका बता रहा हूं, वो शुरू करेंगे, तो दो महीने बाद वो धीरे-दीरे कम होती जाएगी, और इससे अगर आपको निजात चाहिए, तो वो दवाई खाते रहें, और लिख रहें आप तो बहुत दनिया, तीन सो ग्राम धनिया, और सो ग्राम मेथी, सो ग्राम आवला, और दनिया, सो ग्राम आवला, तीन सो ग्राम धनिया, सो ग्राम मेथी, सो ग्राम आवला, और सो ग्राम सफेद गौन मोरिंगा, अचा बाकी तो सब आप चीज़े जानते ही हैं, लेकिन सफेद गौन मो मिलता है सफेद वाला लें असली वाला लें तभी आपको फायदा होगा यह भी सो ग्राव ले और पॉडर बनाके एक चमच शुबा उस गोली के बाद उस गोली के साथ उस गोली से पहले जो डॉक्टर में दी हुई है ले लिया करें गरम पानी से और एक चमच रात को सोते सम है साथ-ाथ महीने इस्तमाल करेंगे तो उनको फाइदा होना मुम्किन है मम्मी का क्या बताया था हम में वो शुबर भी और मुह में च्छाले भी है कुछ भी खाती है तो दिक्कत परिशानी होती है पेट में भी दिक्कत है उनको जद लिए बहुत सारी बीमारिया है उनको जो भी बीमारी होती रहे उसका इलाज करते रहे कोई भी इलाज छोड़ नहीं सकते इस उमर में और डायमटीज और ब्रेट पेशर बहुत ज्यादा मेन हैं और वो कंट्रॉल बड़े मुश्किल से आते हैं क्योंकि उनके इस्टराइड चल रहा है जो दवाएं चल रही है व और उनका ऐसी खायर लगी है आप चाहें तो जैतून का सिर्का तीन तीन चमबस सुबा और शाम खाने के बाद गरम पानी में मिलाके दिया करें इससे उनको काफी रहते होना मुम्किन है तो बिल्कुल देखिए रहा जरूर हो जाएगी लेकिन उसके आपको अपनाने ओधाल जी घजक रवड़े इस सब चल लगा यह खूब खिलाया करें इनको रात के समय रवड़ी घजक आती है न यह खूब खिलाया करें और रात को सोथे समय दो अखरुट अपने हाथ से तोड़े उनका ताजह ताजह मघज निकाले siya बिल्ए निकाले उनकी की इनकाले है अगले कॉलर स्वागत है आपका जी सर प्रश्ण क्या है कि नीद नहीं आती आपके उम्र क्या है और यह नीद कब से नहीं आ चमच रात को एक गिलास पानी में मिलाकर पी लिया करें अगर आपको शूगर है तो शूगर नहीं है तो एक मुठी भरके अंगूर खाके सोया करें अगर वो भी नहीं ले सकते अंगूर का जवाना नहों अंगूर की हैसियत नहों यह कोई और परिशानी है तो एक मुठी शक खाके सोया करें शकर, चीनी, चीनी के भी हलात नहीं हो, तो सो ग्राम गुड़ खाके सोया करें, आपको खुब अच्छी नींद आएगी, और शुगर वाले जैतुन का सिर्का पी के सोया करें, नींद आपको खुब आएगी गफलत की और आप पको फायदा होना मुम्किन